दो। डर लग रहा है जैसे जैसे gate examination करीब आ रहा है। देखो डर को भगाने का एक ही तरीका है, कॉन्फिडेंस, ठीक है। डर is inversely proportional to the confidence. अगर आप कम कॉन्फिडेंट हो आप घबराओगे। जैसे कि अगर आप किसी भी इंटरव्यू में गए हो तो हाथ कांपने लगते हैं, ठीक है, शिवरिंग होने लगती है बॉडी में। क्यों? क्योंकि आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा होता, पता नहीं क्या पूछ लेंगे, कैसा इंटरव्यू होगा, बड़े खतरनाक से ज्यूरी ना बैठ जाए कहीं, ठीक है, पैनल, पैनल में पता नहीं लोग कैसे होंगे, किस तरह के क्वेश्चन पूछेंगे। बट अगर आपने सोच लिया कि कोई भी बैठ जाए सामने और पूछ ले जो पूछना है पूछ ले, ठीक है ना, तो वहां पर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाता है, तो आप pressure को कंट्रोल कर पाते हो। तो यहाँ पर हमेशा ध्यान रखिए, एक छोटी सी थ्योरी है जो आपको हमेशा पता होनी चाहिए, वो थ्योरी है कि जितना आप कॉन्फिडेंट रहोगे, ठीक है, जितना आप कॉन्फिडेंट रहोगे, ये ऐसे लिख देते हैं डायरेक्ट, उतना pressure कम आएगा। अगर pressure बढ़ेगा तो कॉन्फिडेंस कम हो जाएगा, और अगर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तो pressure कम हो जाएगा। अब आप बोलोगे कि कॉन्फिडेंस कैसे बढ़ाएं, तो हमेशा ध्यान रखिए जो प्रैक्टिस है, ठीक है ना, जो प्रैक्टिस है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है कॉन्फिडेंस के। बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी बता रही हूं मैं, ठीक है, वो, वो बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है जो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ। तो प्रैक्टिस क्या है, कॉन्फिडेंस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर आप अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाना चाहते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जितनी प्रैक्टिस करते जाओगे उतना कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा, जितना कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा उतना pressure कम होता जाएगा। कोई गोली नहीं है यहाँ पर कि 20 रुपए की गोली आपके घर नियरेस्ट मेडिकल स्टोर में मिलती है, बच्चा जाके खरीद लाना, उसको खा लेना, pressure बेयरिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी, ठीक है ना। ये क्वेश्चन बहुत ईजी है पूछने के लिए, this is very easy question कि मैम pressure बढ़ रहा है उसको किस तरीके से कम करा जाए, मगर इसका आंसर बहुत टिपिकल है। आंसर टिपिकल क्यों है? क्योंकि अगर मैंने आंसर दे दिया जो कि मैंने दे दिया, अब इसको अप्लाई करने में you need to do a very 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 hard work और you have to invest, invest a lots of time. तो भाई यही थ्योरी है, इसी थ्योरी पे मैं चली हूं, इसी थ्योरी पर आपको भी चलना है। समझ आई बात?